जय हो करनी माता की। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निशा। ये जो व्लॉग है ये है ट्रैवलिंग का और हम एक्सप्लोर करेंगे udaipur, जो कि Rajasthan में है। इसे झीलों का शहर भी कहा जाता है। बचपन से ही हमने सुना है कि Rajasthan में पानी नहीं है, लेकिन आपको इस जगह पानी ही पानी दिखाई देगा और ये झीलें एकदम ही साफ सुथरी है। इस वीडियो में आप देखेंगे कुछ झलक पैलेस की, यहाँ की झीलों की, यहाँ के लोकल food की। यहाँ पर एक सभ्यता का museum भी है, वो भी। इस वीडियो में आपको काफ़ी सारी जगह ऐसी दिखाई देगी जो जल्दी से आपने नहीं देखी होगी किसी और यूट्यूब चैनल पर। अगर आप खाने पीने के शौकीन हैं तो आपको इसमें खाने पीने की काफ़ी सारी आइटम्स दिखाई देंगी। दो चीज़ें रिसेंटली ही ऐड हुई है, इंट्रोड्यूस हुई है udaipur के पास। एक तो शिवजी जी की ऊंची सी प्रतिमा, दूसरा प्रताप गौरव केंद्र और राष्ट्रीय तीर्थ। इस जगह को देखकर आपकी आंखों में पानी ज़रूर आ जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। दिल्ली से udaipur जाने के लिए हमने की है स्लीपर बस और ये बस हमने बुक की है अशोका ट्रेवल से तीस हज़ारी मेट्रो स्टेशन के पास। साफ सुथरी स्लीपर बस होने के कारण हमें जरा भी थकावट नहीं हुई। अंदर से सीट कुछ इस प्रकार से थी और एक स्टैंड लगा हुआ था जिसमें आप अपना सामान रख सकते हैं। सीट जो है सिंगल बेड और डबल बेड के अकॉर्डिंग थी। शाम को साढ़े छः बजे हमारी बस चली और हम सुबह नौ बजे पहुंच गए अपने होटल जस्ट अ सज्जनगढ़, जो कि सज्जनगढ़ फोर्ट के जस्ट सामने था। हमने ये बुक करा दो दिन के लिए, जिसमें ब्रेकफास्ट और डिनर इंक्लूड था। और अब मैं आपको दिखाई रही हूँ अपने होटल का रूम। ये काफ़ी स्पेशियस और नीट एंड क्लीन था। विंडो साइड एरिया पे एक बेड लगा हुआ था। यहाँ से आप बाहर का नज़ारा ले सकते हैं लेटे लेटे। और ये है वॉशरूम हेयर ड्रायर के साथ। Udaipur ऑटो से भी एक्सप्लोर किया जा सकता है, लेकिन हमने यहाँ पे कर ली थी गाड़ी। उस ड्राइवर ने हमें ऐसी चीज़ें एक्सप्लोर कराई जो पहले जल्दी से किसी ने नहीं की होगी। मैं उस ड्राइवर का नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। हम सबसे पहले गए Karni Mata Mandir और यहाँ से पूरा udaipur बहुत ही अच्छे से दिखाई देता है। pichola लेक पहुँचते ही एक घाट है, वहाँ से जाती है Karni Mata Mandir के लिए रोपवे। रोपवे में जाने के लिए टिकट लगती है एक सौ बीस रुपये की एडल्ट की और बच्चों की है कम रेट की। लीजिए अब हम पहुंच गए हैं Karni Mata Mandir और आप भी कीजिए करनी माता के दर्शन। Karni Mata Mandir के साइड में ही एक दरगाह भी है, आप वहाँ पे भी दर्शन कर सकते हैं। और ये है करनी माता जी की प्राचीन तस्वीर। यहाँ से ऊपर पहुंचकर कुछ इस तरह से नज़ारे दिखाई देंगे और हमने यहाँ पे क्लिक की काफ़ी सारी पिक्स। मंदिर से वापस रोपवे आते हुए आपको मिलेगा एक रेस्टोरेंट, जहाँ से आप अपनी पेट पूजा कर सकते हैं। हमने ली थी यहाँ पे थाली और चाउमीन, जो कि खाने में काफ़ी टेस्टी थी। वैसे udaipur में तीन मॉल है शॉपिंग के लिए, लेकिन जो यहाँ पे सबसे बड़ा मॉल है वो है अर्बन स्क्वायर। मॉल और सुरंग को पार करते हुए अब हम जा रहे हैं shreenathjitemple, लेकिन गाड़ी थोड़ी दूर पार्क होगी और वो होगी पार्क शिव जी की प्रतिमा के पास। यहाँ से जाते हैं ऑटो रिक्शा, जो कि आपको श्रीनाथ मंदिर जी के टेम्पल के पास ही उतार देंगे। ऑटो वाले ने हमसे चार्ज किए फिफ्टी रुपीज़ और हम ऑटो से उतरे ऑटो स्टैंड पर।
यहाँ से श्रीनाथ जी का टेंपल 10 मिनट की वॉकिंग डिस्टेंस पर है, लेकिन आपको ये रास्ता बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा क्योंकि यहाँ की मार्केट बहुत ही अच्छी है, जहाँ आपको कपड़े दिखाई देंगे, खाने पीने की काफ़ी सारी आइटम्स दिखाई देंगी, लड्डू गोपाल जी के कपड़े, ज्वेलरी, इसकी तो भरमार दुकानें हैं यहाँ पर। और अगर कपड़ों की बात करें तो आपको यहाँ पे दिखाई देंगी बंदेज की साड़ियाँ, सूट्स, कुर्तीज़। मंदिर के पास पहुँचते ही आपको अपनी चप्पल और मोबाइल जमा करानी होगी। हमने भी यहाँ अंदर जाकर अपनी चप्पलें और मोबाइल जमा करा दिया था। हमारे श्रीनाथ जी के दर्शन जो थे बहुत ही अच्छे हुए। दर्शन के बाद हमने मोबाइल और चप्पल जूते बस लेके एंजॉय की मिंट चाय। मैंने ये पहली बार पी थी और मुझे वाकई भी बहुत अच्छी लगी। गर्मियों में जो टी लवर होते हैं उनके लिए तो मिंट चाय अमृत के समान है। यहाँ एक पूरी लेन है जहाँ पर मिलती हैं इस तरह की चाट, पकौड़ी, कचौड़ी आदि खाने पीने की चीज़ें। यहाँ पर विजिट करते हुए हमें याद आ गई पुरानी दिल्ली और बनारस और मथुरा की गलियाँ, जहाँ पर अभी भी पुराना खान पीन जैसे कि कचौड़ी, समोसे, जलेबी, चाट पकौड़ी मिलती है। यहाँ पर आपको होम डेकोर आइटम्स भी मिल जाएगी जो कि मेटल से बनी हुई होती है, जिन्हें आप अपने ड्राइंग रूम, बेडरूम, ऑफिसेज में डेकोरेट कर सकते हैं। ऑटो से ही हम वापस पहुंच गए पार्किंग एरिया और यहाँ से हम गए शिव जी की ऊंची सी प्रतिमा देखने के लिए। हम लिफ्ट से ट्रैवल करते हुए उनके लेफ्ट और राइट शोल्डर तक जाएंगे, लेकिन पहले एंट्रेंस पर लेंगे टिकट और बांधेंगे अपने हाथ पे ऐसे बैंड। अंदर काफी चलना पड़ता है तो आप इस तरह की इलेक्ट्रिक वैन भी कर सकते हैं, लेकिन ये चार्जेबल है। अंदर एंटर करते हुए बारकोड को स्कैन कराते हुए हम सिटिंग एरिया पर बैठे और अपनी टर्न का वेट किया लिफ्ट में जाने के लिए, और ये वेट सिर्फ दो मिनट का था। साढ़े सात बजे यहाँ पर इस तरह का लेज़र लाइट शो होता है। हमारे होटल का जो डिस्टेंस था यहाँ का वो पचास किलोमीटर था, इसलिए हम ये देख नहीं पाए। लिफ्ट से प्रेस किया गया इलेवेंथ फ्लोर और हम पहुँच गए शिवजी जी की प्रतिमा के राइट शोल्डर में। और देखिए यहाँ से व्यू, यहाँ पे हमने काफ़ी सारी फ़ोटो क्लिक्स की। इसके बाद हम दूसरे शोल्डर की तरफ गए। हम लिफ्ट से ही गए थे जो एक दो मंजिल ऊपर थी, और यहाँ से भी हमने लिया एक अद्भुत नज़ारा। लिफ्ट से नीचे आते ही हम गए आई इल्यूजन में और हमने यहाँ पे क्लिक की ढेर सारी पिक। यहाँ पे आप जो भी फोटो क्लिक करते हैं वो आपको थ्री डी फॉर्म में दिखाई देंगी। यहाँ से साढ़े सात बजे हम निकल कर गए एक लिंगजी महाराज के मंदिर। ये काफी प्रसिद्ध शिव जी का मंदिर है और इस मंदिर की काफी मान्यता है। अंदर फोटोग्राफी अलाउ नहीं है, लेकिन आप फिर भी वीडियो क्लिप से आपको पता चल जाएगा ये कितना प्राचीन है। और ये है रात का व्यू लेक का। रात में इसका व्यू अमेजिंग लगता है और लोग इस टाइम को एंजॉय करने आते हैं यहाँ पर। वापस होटल पहुंचकर हमने एंजॉय किया डिनर। होटल के रूम पहुंचते ही हम लोग सो गए और सुबह आठ बजे हम पहुंचे नाश्ता करने। आप देखिए यहाँ का नाश्ता कैसा था।
नाश्ता करने के बाद हम सबसे पहले गए City of Palace. यहाँ पर है museum और दूसरा देखने के लिए यहाँ पर है जग मंदिर। इसकी टिकट भी हमने यहीं से ली थी। एडल्ट की टिकट है 500 की, जिसमें बोटिंग इंक्लूड है, और बच्चों की टिकट थी 250 की। जो लोग पैदल नहीं चल सकते उनके लिए इस तरह की ट्रेन है पेड। हमने museum विजिट नहीं किया क्योंकि ऑलरेडी हमने जयपुर में बहुत अच्छे से museum विजिट किए थे। हमने सीधा विजिट किया जग मंदिर। बोटिंग एंजॉय करते हुए हम पहुँचे जग मंदिर। जग मंदिर पहुँचते ही जो हाथी की प्रतिमाएं थी ना, वो बहुत ही सुंदर और अट्रैक्टिव लग रही थी। ऐसा फील होता है कि हम एक रॉयल प्रॉपर्टी पर आए हैं। सबसे पहले हमें दिखाई दिए गणेश जी। अब देखिए मैं आपको पूरा जग मंदिर 360 एंगल पर दिखा रही हूँ। अंदर एक छोटा सा museum भी है जहाँ पर आपको ये सब चीज़ें दिखाई देगी, जो कि मैं वीडियो में दिखा रही हूँ आपको। एक दो घंटे यहाँ पे टाइम स्पेंड कर और कुछ फ़ोटो क्लिक कर हम वापस आ गए। हाथी पोल मार्केट देखते हुए हम बढ़े सहेलियों की बाड़ी में, और यहाँ भी एंट्री के लिए लगती है रिजनेबल सी टिकट्स एडल्ट और चिल्ड्रन के लिए। स्टार्टिंग में यहाँ पर हमें दिखाई दिए फाउंटेन, जो फ़िलहाल रिपेयरिंग पे थे इसलिए वो चल नहीं रहे थे। ये काफ़ी बड़ा गार्डन है और हम सिर्फ कुछ ही पोर्शन में गए थे इधर। और यहाँ पर है ढेर सारे गुलाब, और हमने यहाँ आधा पौना घंटा आराम से एक गार्डन में बैठकर बिताया नेचर के साथ। नेक्स्ट हमने विजिट किया अंडर द सन, जो कि बच्चों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंजॉयबल जगह है। यहाँ पर काफ़ी सारे एक्वेरियम्स हैं जिनमें डिफरेंट तरह की कलरफुल फिशेज हैं। अगर आप खाने पीने की और udaipur की कुछ और वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर जाकर शॉर्ट्स देख सकते हैं और उसे इंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ एक्टिविटीज़ भी है, जैसे आप अंडर वाटर सी इंजॉय कर सकते हैं, इस तरह की फ़ोटो क्लिक करा सकते हैं, हैंड और फुट मसाज करा सकते हैं। एक दो साल पहले ही बनकर तैयार हुआ है प्रताप गौरव केंद्र और राष्ट्रीय तीर्थ। बच्चों के लिए ही नहीं बल्कि हमारे लिए भी ये जगह ज़रूर विजिट करनी चाहिए। यहाँ हमें जानने को मिला कि मेवाड़ राज्य कैसे फैला, कहाँ तक फैला, शुरुआत कहाँ से हुई, मेवाड़ के कई राजाओं की, स्पेशली Maharana Pratap जी की जर्नी और हल्दी घाटी का युद्ध अच्छे से दिखाया और समझाया जाएगा टूरिस्ट गाइड के ज़रिए, थिएटर के ज़रिए बने हुए स्टैचू और उस पर लाइट डालकर कहानी के ज़रिए। हिस्ट्री में पढ़ते हैं हम हल्दी घाटी का युद्ध, लेकिन यहाँ आकर हमें अच्छे से समझ आया उसका कारण और किस तरह महाराणा प्रताप जी ने उस पर विजय हासिल की और कितनी ही कुर्बानियाँ दी गई इस युद्ध के लिए। बल्कि मैं तो तारीफ़ करूँगी यहाँ की महारानियों की भी, उन्होंने भी बहुत कुर्बानियाँ दी है अपने राज्य के लिए।
विजयी भाला एक लिंग का जहां काल तक भी हारा। इसके हर पत्थर पत्थर में जाग रहा बलिदान है। ये मेवाड़ महान है, ये मेवाड़ महान है। स्थापित किया। वे चित्तौड़ के पहले महाराणा बने।
कॉपीराइट की परवाह ना करते हुए ये मैं एक छोटी सी क्लिप दिखा रही हूँ, ताकि अगर आप अपने बच्चों को मेवाड़ की हिस्ट्री बताना चाहते हैं तो आप उनको यहाँ पर ज़रूर लेकर आए। इस फिल्म थिएटर पे 15 से 20 मिनट लगते हैं। मेवाड़ और महाराणा प्रताप जी की पूरी जीवनी बताने के बाद हमें बताया गया हमारे स्वतंत्रता सेनानियों के बारे में इस एसी रूम में, जहाँ पर पूरे भारत को दर्शाया हुआ था।
प्रताप और अकबर की सेना के बीच में युद्ध होता है, ठीक है। हल्दी घाटी युद्ध क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ की मिट्टी कैसी है, हल्दी की जैसे पीली है, ठीक है। तो अंदर आपको कहीं पर भी फोटोग्राफी नहीं करनी है, जहाँ पर होगा मैं बोल दूंगा, आप फोटो ले लीजिएगा, ठीक है। पहला दृश्य जिसमें महाराणा प्रताप को बताया है युद्ध की प्लानिंग करते हैं कि युद्ध कैसे लड़ना है। सबसे बीच में महाराणा प्रताप, पास में बिलू राणा, भामाशाह, राम शाह तंवर और झालामार। तो महाराणा प्रताप ने हल्दी घाटी युद्ध की, उनकी जो सेना थी उस सेना को दो भागों में बांटा। पहला भाग खुद लेकर चलते हैं महाराणा प्रताप हल्दी घाटी के दर्रे से। हल्दी घाटी का दर्रा यानी दो पहाड़ों के बीच की एक संकरी जगह, ताकि अटैक कर रहे तो सामने वाली सेना जल्दी ना भाग पाए, ठीक है। और दूसरी सेना सौंपते हैं इनके प्रमुख सैनिक भीलू राणा के हाथों में, जो अटैक करती है गोरिल्ला पद्धति के द्वारा, ठीक है। छुपकर वार किया जाता है, जिसे जिस प्रकार छत्रपति शिवाजी महाराज अटैक करते थे ना, वही पद्धति होती है ये, ठीक है। तो ये दृश्य देखते हुए आप लोग आगे आइए और अब यहाँ पर फोन बंद कर दीजिए।
हमें यहाँ विजिट करना बहुत ही अच्छा लगा। अब हम नेक्स्ट गए नेहरू गार्डन, जो है fatehsagarlake के पास। आप इस लेक के पास बैठेंगे तो आपके मन को बहुत शांति मिलेगी। आप यहाँ पर कैमल राइड एंजॉय कर सकते हैं, food एंजॉय कर सकते हैं। रात के समय हमारे होटल से कुछ इस तरीके का व्यू दिख रहा था। चलिए जल्दी से हम आपको अपने होटल का डिनर भी दिखा देते हैं। आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा।
नेक्स्ट हम गए आहड़ सिविलाइजेशन के museum और यहाँ टिकट थी एडल्ट के लिए बीस रुपये और बच्चों के लिए दस रुपये। इस museum में दिखाई दिए वहाँ के पॉटरी, औजार, वहाँ के टाइम की भगवान जी की मूर्तियाँ, ऑर्नामेंट्स। और एक बात और, ये जो सिविलाइजेशन है ये हड़प्पन सिविलाइजेशन से भी ट्रेड में डील करते थे। यहाँ पर एक दो सेक्शन ऐसे थे जहाँ पर राजा महाराजाओं के यूज में आने के औजार रखे हुए थे, क्लोथिंग रखी हुई थी, गन्स वगैरह रखी हुई थी। ये अभी कुछ ही सालों में डेवलप किया गया है। museum विजिट करने के बाद हमने डिसाइड किया गणगौर घाट जाकर पल लेक के पास बिताने के लिए। यहाँ आकर हमने देखा कि यहाँ पर काफ़ी सारे प्री ब्राइडल फोटोशूट हो रहे थे और इस फोटोशूट को देखकर काफ़ी खुशी मिली क्योंकि हमें देखने को मिला यहाँ पर यहाँ का पारंपरिक पोशाक जो कि काफ़ी कलरफुल थे और इन लड़कियों ने पहने हुए थे। और इस लेक में कुछ बच्चे नहाते हुए और कूदी लगाते हुए दिखाई दिए। दो घंटे यहाँ पर स्पेंड करने के बाद हमने हाथी पोल मार्केट में लंच किया और लंच में लिया हमने राजस्थानी थाली और आलू पराठा की काफ़ी हैवी भी थी और टेस्टी भी। यहाँ पर दो तीन मार्केट काफ़ी पॉपुलर है और मार, सभी मार्केट में लगभग एक जैसा ही सामान था। ज़्यादातर था क्लोथिंग, होम डेकोर आइटम्स और लेदर्स की आइटम जैसे बैग, पर्सेस, शूज़। और यहाँ पर मुझे सबसे ज़्यादा दिखाई दी इस तरह की जेंट्स शर्ट और यहाँ के बॉयज़ और जेंट्स ज़्यादातर इसी शर्ट्स में ही दिखाई दिए। मार्केट्स में इस तरह के बैग्स भी काफ़ी सारे थे। होप आपको मेरी ये udaipur की travel vlog पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिएगा। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।